Hello all and welcome back again. तो इस सेशन में हम लोग देखने वाले हैं how to write research paper, step by step research paper कैसे लिखना है ये हम लोग इस सेशन में देखने वाले हैं। हम लोग देखेंगे कि how to write research paper in the step wise manner, साथ में कि कौन-कौन से वो टेक्निकल टूल्स हैं जो कि आपको रिसर्च पेपर लिखने में हेल्प करेंगे। Publications, UGC approved, UGC care listed journals को कैसे खोजें और लास्ट में कि टोटल कॉस्ट क्या आती है। सबसे पहले देखते हैं कि रिसर्च पेपर को लिखने के लिए क्या स्टेप्स होते हैं या किसी भी रिसर्च पेपर के लिए क्या वो स्ट्रक्चर होते हैं, किस तरीके से हमें रिसर्च पेपर को अप्रोच करना है। लिखने के लिए सबसे पहले आपको एक टाइटल आइडेंटिफाई करना होता है, यानी कि रिसर्च पेपर या रिसर्च आप किस फील्ड में करना चाह रहे हैं, किस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करके आप उसके प्रॉब्लम को या फिर उसके सॉल्यूशन को आप बताने वाले हैं, ये आपको पहले आइडेंटिफाई करना होता है। आपको इसके बाद से डेटा कलेक्शन करनी होती है। हो सकता है आपकी जो रिसर्च हो वो प्राइमरी डेटा बेस्ड हो या हो सकता है सेकेंडरी डेटा बेस्ड हो। आपको अपने डेटा प्रोसेस करनी होती है। प्रोसेस करने के बाद आप एक रिजल्ट डिड्यूस करेंगे, इसके ग्राफ्स और टेबल्स बनाएंगे और फिर अल्टीमेटली आप रिसर्च पेपर लिखना शुरू कर देंगे। तो हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि कैसे हमें आइडेंटिफाई करना है टाइटल। ये जो रिसर्च पेपर है वो ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट पर बनाई गई है, तो जो भी अब थीम्स, जो भी तरीके, जो प्रोसीजर हम लोग इस्तेमाल करेंगे वो सब ज्योग्राफी PhD स्कॉलर्स के लिए ही मेन काम करेगी। अब जैसे एक टाइटल यहां पर आइडेंटिफाई किया गया है एक डेमो के लिए कि comparing the trend of prevalence of dengue cases before and after the Covid pandemic in North East India. अब ये आपको बता दिया गया है, इसमें टाइम पीरियड है, इसमें एरिया स्पेसिफिक है और क्या हम करने वाले हैं, ये तीन चीजें हैं। हमें ट्रेंड को कंपेयर करना है डेंगू के केसेस को, हमें time period Covid nineteen before and after लिया है और किस एरिया में लिया है, नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया में लिया है। तो जो आपका टाइटल होना चाहिए वो क्लियर होना चाहिए विथ क्लियर टाइम सीरीज। आप किस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने वाले हैं ये बहुत ही क्लियर होना चाहिए। अब जब हमने प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लिया तो हमें एक डेटा कलेक्ट करना है। डेटा कलेक्ट करने के लिए चूंकि यहां पर डेंगू के केसेस हैं तो हम सेकेंडरी डेटा लेंगे। सेकेंडरी डेटा के लिए यहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट से ही, जो ministry of health and family welfare है, यहां से डेटा उठा लिया गया है डेंगू के केसेस और डेंगू के डेथ्स को लेकर के। यहां पर मुझे डेटा मिल गया 2019, 20, 21, 22, 23 और जो 24 है, 24 है, उसमें ऑनगोइंग।
अब इस डेटा के बेसिस पर अब मुझे डेटा की प्रोसेसिंग करनी है। प्रोसेसिंग करने के लिए एक्सेल शीट पे यहाँ पर मैंने जो भी डेटा है उसको प्लॉट कर लिया। प्लॉट करने के बाद चूंकि यहाँ पर मुझे नॉर्थ ईस्ट का ही केवल और केवल एरिया आइडेंटिफाई करना है, डेटा ऑफ नॉर्थ ईस्ट को ही केवल और केवल प्रोसेस करना है, तो मैं नॉर्थ ईस्ट वाले डेटा को यहाँ पर कलेक्ट कर लूंगा। कलेक्ट करने के बाद अब मुझे एक रिजल्ट निकालना है। तो रिजल्ट निकालने के लिए अब मुझे एक ग्राफ ड्रॉ करना पड़ेगा कि आखिर में डेंगू के जो केसेस हैं वो किस तरीके से नॉर्थ ईस्ट में कोविड नाइनटीन बिफोर एंड कोविड नाइनटीन आफ्टर क्या रिजल्ट दिखा रहे हैं। मुझे एक ग्राफ मिल गया कि इस तरीके से हमें एक ट्रेंड देखने को मिला। ट्रेंड के बाद अब हम यहाँ पर जो भी इसके रिजल्ट्स निकल करके आए, जो भी प्रपोज्ड रिजल्ट्स हो सकते हैं, वो मैंने यहाँ पर लिख दिए। जैसे 2019 के बाद से कोविड नाइनटीन के जो केसेस हैं वहां डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। On revocation of lockdown and opening of economy the cases again starts rising. A big jump can be seen after 2022, which again parallels with the previous trend before COVID. Major cases seen in the Assam, Nagaland, Manipur and Mizoram. और इसी तरीके से plain area shows higher cases than mountain area. Total cases in plain area are इतना data and whereas in mountain area is इतना। तो मैंने यहां पर इस ग्राफ के बेसिस पर ये ये ट्रेंड निकाल लिए। ट्रेंड निकालने के बाद अभी मुझे इसमें एनालिसिस करनी पड़ेगी कि आखिर में जो ट्रेंड मुझे देखने को मिल रहे हैं इसके पीछे का रीजन क्या होगा, और उसके लिए मुझे डिस्कशंस निकालनी होंगी। ये सारी चीजें जब हो जाएंगी तो हम लोगों को एक रिसर्च पेपर के स्टेप्स पता चल गए। रिसर्च पेपर के जब स्टेप पता चल गए हैं, अब हम लोगों को देखना है कि आखिर ये रिसर्च, ये जो भी चीजें हम लोगों ने किया, जो भी स्ट्रक्चर बनाया, उसमें लिखना कैसे है। और लिखने के लिए हमारे पास कुछ टेक्निकल टूल्स हैं और इन टेक्निकल टूल्स के जरिए हम इस रिसर्च पेपर को लिखना शुरू करेंगे। लिखने के लिए हमें एक टेक्निकल टूल एमएस वर्ड की जरूरत पड़ेगी, जहां पर हम सारी चीजों को एक साथ लिखेंगे, इसकी साइटेशन करेंगे, इसकी रेफरेंसिंग करेंगे। हालांकि रेफरेंसिंग के लिए आप यूज कर सकते हैं मेंडलीव रेफरेंस मैनेजर भी। मेंडलीव रेफरेंस मैनेजर कैसे यूज करना है ये हम एक सेपरेट सेशन में देख सकते हैं। ये रेफरेंस मैनेजर आपको काफी हेल्प करेगा सारे सोर्सेस को एक जगह कलेक्ट करके रखने और साथ ही साथ में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इसकी साइटेशन करने और ओवरऑल रेफरेंसिंग को कैसे मैनेज करना है, इन सारी चीजों को करने के लिए। जब हमने पूरा स्टेप्स निकाल लिया, हमने टेक्निकल टूल जान लिया, अब हम लोग रिसर्च पेपर लिखना शुरू करेंगे। लेकिन फिर लिखने के लिए हमें पता होना चाहिए कि रिसर्च पेपर की स्ट्रक्चरिंग कैसे करनी होती है। तो स्ट्रक्चरिंग करने के लिए सबसे पहले आपको एक एब्स्ट्रैक्ट लिखना होता है जो कि एक ओवरव्यू होता है। इसके अलावा कीवर्ड, Introduction, objective, research methodology, data collection, results and last में डिस्कशन और फिर कंक्लूजन। सबसे पहले देखते हैं एब्स्ट्रैक्ट क्या है। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब आपने जो भी रिसर्च पेपर लिखा, जो कि एक पांच छह पेजेस का होगा, वो जो रिसर्च पेपर है उसका आप समरी यहां पर एब्स्ट्रैक्ट में बताते हैं कि इस रिसर्च पेपर में आखिर में क्या बातें कही गई हैं, किन चीजों को हम यहां पर फोकस करेंगे और अल्टीमेटली क्या रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। इन शॉर्ट आप पूरे रिसर्च पेपर का एक आइडिया एब्स्ट्रैक्ट में बता देते हैं। आपको कीवर्ड भी बताने होते हैं जो आपके इस पूरे रिसर्च पेपर में दिखाया गया है। फिर इसके बाद से इंट्रोडक्शन लिखा जाता है कि जो प्रॉब्लम है उसको पहले इंट्रोड्यूस करेंगे। यहां इंट्रोडक्शन में जो भी लिटरेचर रिव्यू है, यानी जो ऑलरेडी वर्क हो चुका है, जिस टॉपिक पर आप काम कर रहे हैं उस पर जो वर्क हुआ है, उसके आप आइडिया को लेकर के आते हैं और अपनी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं। प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने के बाद आप अपने ऑब्जेक्टिव को बताते हैं कि मैं किस एरिया में, यानी मेरे पेपर का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी मेरी रिसर्च किस ऑब्जेक्टिव को आइडेंटिफाई कर रही है। ऑब्जेक्टिव लिखने के बाद आपने रिसर्च मेथोडोलॉजी बताना है कि आपका किस डेटा के बेसिस पर आपने पूरा निकालना है, कौन से आप मॉडल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या कोई आपने एसपीएसएस या फिर डेटा प्रोसेसिंग का कोई सॉफ्टवेयर अगर इस्तेमाल किया तो उसके बारे में बताएंगे, और ये सारी चीजें आपने रिसर्च मेथोडोलॉजी में लिख देनी है। फिर इसके बाद से आप डेटा कलेक्शन करेंगे। डेटा कलेक्शन जो आपने किया, अभी जैसे हम लोगों ने डेंगू वाला केसेस किया और एक्सेल शीट पे हम लोगों ने प्लॉट किया, तो डेटा कलेक्शन कहां से, किस तरीके से और क्या किया गया है उसके बारे में बता देंगे। फिर रिजल्ट्स लिख देंगे, जो हम लोगों ने ग्राफ वगैरह बनाया वो ग्राफ, टेबल और जो ट्रेंड आइडेंटिफाई किए वो ट्रेंड हम लोग लिख देंगे। ट्रेंड लिखने के बाद अब हमें डिस्कशन करनी है कि जो ट्रेंड मिला उसके पीछे का रीजन क्या-क्या हो सकता है। हो सकता है लॉकडाउन हो, हो सकता है कि लोग हॉस्पिटल्स ना जा रहे हो, हो सकता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस इंफ्रास्ट्रक्चर में हम प्रॉपर सर्वे ही ना करें जिससे कि हमें real picture of dengue cases पता चले। और इस तरीके से हम लोग डिस्कशन करना होता है जो भी ट्रेंड हमें देखने को मिला। इस डिस्कशन के बाद हमें कंक्लूजन लिखना होता है। जैसे यहां पर हम कंक्लूजन लिख सकते हैं कि जो डेंगू के केसेस हैं वो जस्ट आफ्टर कोविड अगर हम देखें तो अभी हमें सही तरीके से आइडेंटिफाई नहीं हो पा रहे हैं, तो हमें एक अच्छा खासा टाइम इंटरवल और चाहिए to identify the cases of dengue. क्या वो डेंगू के केसेस चेंज हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, या फिर क्या उसका क्लाइमेट चेंज पर भी कोई इंपैक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर इस तरीके से आप रिसर्च पेपर का लिख करके दिखा सकते हैं। अब आपके स्क्रीन पे एक रिसर्च पेपर स्क्रॉल हो रहा है और ये सेम यही टॉपिक पर लिखा गया रिसर्च पेपर है, जहां पर अलग-अलग टर्म्स और अलग-अलग चीजें यहां पर दिखाई गई हैं।
लिखने के बाद अब हमें नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पब्लिकेशन कैसे करना है। सो पब्लिकेशन करने के लिए आप सिंपली इंटरनेट पर जब आप सर्व करेंगे यूजीसी अप्रूव्ड या यूजीसी केयर लिस्टेड Journals, तो यहाँ पर आपको पब्लिकेशन के बारे में पता चल जाएगा। अब यूजीसी अप्रूव्ड तो आपको बहुत सारी मिल जाएंगी, लेकिन यूजीसी केयर लिस्टेड जो Journals होते हैं वो जल्दी मिलते नहीं हैं और साथ ही साथ में बहुत सारे क्लोन Journals भी मिल जाते हैं। तो आपको आइडेंटिफाई करने के लिए you can simply go to this URL U G C care dot U N I Pune dot A C dot in और यहाँ जा करके आप जिस भी जर्नल के बारे में जानना चाहते हैं उसका I S S N या फिर उसके टाइटल या फिर सिंपली आप साइंस, सोशल साइंस या फिर आर्ट, ह्यूमैनिटीज यहाँ पर क्लिक करके आपको जर्नल का नाम मिल जाएगा। जर्नल के नाम के साथ-साथ उसकी वेबसाइट की लिंक भी मिल जाएगी, जिसके थ्रू अल्टीमेटली जा करके आप अपना पेपर पब्लिश करवा पाएंगे। इन सब के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आती है कि टोटल कॉस्ट कितनी पड़ती है। जो यूजीसी अप्रूव्ड Journals होते हैं वो लगभग लगभग 1500 के आसपास में आपसे एक पेमेंट लेते हैं और आपकी जो जर्नल है उसको पब्लिश कर देते हैं। जो यूजीसी केयर लिस्टेड Journals होते हैं उसमें कुछ फ्री भी होते हैं, लेकिन उनका अपना एक टाइम होता है। नॉर्मली वो मई महीने के अंत में सारे Journals को एक्सेप्ट करते हैं और पब्लिश कर देते हैं, लेकिन हर समय ये चीज़ें नहीं चलती हैं। यूजीसी अप्रूव्ड वाली लगभग लगभग हर समय होती हैं और आप within one to two day या मैक्सिमम विद इन 1 वीक आपका पेपर जो है पब्लिश हो जाता है। जो यूजीसी अप्रूव्ड होती हैं उनके प्रोसीजर्स या जो केयर लिस्टेड है उनके भी प्रोसीजर कुछ इस तरीके के होते हैं कि आपको सबसे पहले अपना पेपर लिख करके सेंड करना होता है। सेंड करने के बाद में या तो वो ईमेल पर या फिर वेबसाइट पर ही अपने आपके पेपर की एक्सेप्टेंस बता देते हैं, या आपका पेपर एक्सेप्ट हुआ या नहीं हुआ, उसके यूनिक कंटेंट कितना है, यानी प्लेजरिज्म वगैरह सब कुछ वो खुद ही चेक कर लेते हैं। चेक करने के बाद में जब वो पेपर एक्सेप्ट हो गया तो पेपर एक्सेप्ट होने के बाद में आपसे पेमेंट ले ली जाती है और पेमेंट लेने के बाद में रिसर्च पेपर आपका within one to two day publish हो जाता है। सेम यही केयर लिस्टेड Journals के साथ भी होता है कि आपको पेपर भेजना है, उसकी प्लेजरिज्म चेक होगी, यूनिक कंटेंट अगर होगा और अगर आपको एक्सेप्टेंस मिल गई तब उसकी पेमेंट करके अल्टीमेटली आप अपने जो रिसर्च पेपर है उसको पब्लिश करवा सकते हैं। पब्लिश करवाने के बाद आप एक अपना कॉन्फिडेंशियल लेटर, यानी जो आपने कॉपीराइट का लिया है, जो आपने डिक्लेरेशन दिया है, ये सब साइन करना होता है। साइन करने के बाद अपना एक आधार कार्ड या जो भी आपकी आइडेंटिटी है, पेमेंट मोड जो आपने फु-, किया, इन सबको ईमेल करना होता है और फिर फाइनली आपका रिसर्च पेपर पब्लिश हो जाता है। तो ये हम लोगों ने पूरी जानकारी ली रिसर्च पेपर से रिलेटेड। फिर भी अगर कोई डाउट किसी को हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग आपके जो भी क्वेरीज रहेंगे उन क्वेरीज को ले लेंगे। तब तक के लिए thank you so much and God bless you.